हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Akanksha and welcome back to my channel. I really hope कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे, खुश होंगे और काफ़ी पॉजिटिव होंगे। फ्रेंड्स, जो आज की वीडियो है उस पर मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही पावरफुल हेयर केयर रेमेडी जो कि आपके बहुत सारे बालों से जुड़ी हुई प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाली है। और इसमें हम जो इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आपके किचन में आपको हंड्रेड परसेंट अवेलेबल होंगे ही। तो बहुत ही पावरफुल है। इसके क्या क्या एडवांटेजेस हैं, अगर आपकी प्री मैच्योर greyhair होना स्टार्ट हो रहे हैं तो अगर आप इस रेमेडी को यूज़ करेंगे तो आपके सफ़ेद बाल काले होना स्टार्ट हो जाएंगे और प्री मैच्योर greyhair होना रुक जाएंगे। hairgrowth पे बहुत अच्छे से काम करती है। अगर आपका hairfall बहुत ज़्यादा वाला हो रहा है तो hairfall को बहुत ही अच्छे से कंट्रोल करेगी और डैंड्रफ को दूर करेगी, बालों में शाइनिंग लेके आएगी, बालों को लंबा घना मजबूत बनाएगी। तो बहुत ही सिंपल सी रेमेडी है और इसके ढेरों सारे एडवांटेजेस हैं।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ कुछ शेयर करना चाहती हूँ। वैलेंटाइन डे पर मुझे पास कुछ गिफ्ट रिसीव हुए, काफ़ी सुंदर है, तो सोचा क्यों ना आपके साथ शेयर करूँ। तो जो हमारे पास फर्स्ट गिफ्ट आया है वो काफ़ी सुंदर सा बैग है, आप देख सकते हैं काफ़ी ब्यूटीफुल है और काफ़ी स्पेशियस है, ऑफिस के लिए एकदम परफेक्ट है ये बैग। और जो इसका ब्रांड है वो है जूक ब्रांड, आप देख सकते हैं। और इसमें सबसे अच्छा मुझे लगा ना जो इसका ये वाला पार्ट है ना, हैंडल वाला पार्ट काफ़ी सुंदर है। इसको आप इस तरीके से ओपन कर सकते हैं, इस तरीके से। और ये वाली डिज़ाइन भी काफ़ी सुंदर है इसकी। इसमें काफ़ी ज़्यादा स्पेस भी अवेलेबल है, तीन आपको इसमें कंपार्टमेंट मिल जाएंगे, साथ ही साथ ये लॉन्ग बेल्ट भी मिलेगी जिससे आप इसको आराम से हैंग कर सकते हैं। तो काफ़ी ब्यूटीफुल लगा ये बैग और इसकी जो प्रिंट है काफ़ी सुंदर है। जो ब्रांड है इसका वो है जूक ब्रांड। सबसे अच्छी बात क्या है जूक ब्रांड की, ये प्योरली इंडियन है, वीगन लेदर यूज हुई है, किसी भी एनिमल को हार्म नहीं पहुंचाया इन्होंने जो ये बैग है उसके लेदर प्रिपेयर करने में। और ये बैग हैंड क्राफ्टेड बैग है, तो काफ़ी अच्छा है, वैरायटी काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हैं। तो ये हमारा हो गया पहला गिफ्ट। अब हम बात करते हैं अपने सेकंड गिफ्ट की। तो मुझे रिसीव हुई है काफ़ी सुंदर सी बैली कम सैंडल बोल सकते हैं। आगे से इसका जो लुक है वो बैली जैसा है, आप देख सकते हैं, और पीछे से ये ओपन है, तो काफ़ी सुंदर है। थोड़ी बहुत इसमें हील भी है, बिल्कुल फ्लैट नहीं है, आप देख सकते हैं। तो काफ़ी सुंदर लुक है इनका, एकदम डिफरेंट इनकी डिज़ाइन है। तो ये भी मुझे जो ब्रांड है जूक ब्रांड से मुझे रिसीव हुई है। अगर आप भी अपने लिए कुछ ऐसा परचेज करने की सोच रहे हैं या फिर किसी अपने फ्रेंड को या फिर रिलेटिव को ऐसा कुछ गिफ्ट करने की सोच रहे हैं तो आप जूक ब्रांड पर जाकर ज़रूर एक बार सर्च कीजिए, आपको ढेरों सारी वैरायटी मिलेंगी। और अगर आप सर्च करके कुछ परचेज़ करना चाहते हैं तो मैं आपके साथ एक काफ़ी अच्छा सा एक ऑफर शेयर करने वाली हूँ। अगर आप Y T Akanksha ten promo code use करेंगे तो आपको टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा।
तो चलिए देखते हैं कैसे इस कमाल की रेमेडी को हम प्रिपेयर करते हैं।
हाँ जी, तो जो हमारा फर्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है करी लीव्स, हिंदी में इसको मीठा नीम भी बोलते हैं। इसमें होते हैं विटामिन बी, एंटीऑक्सीडेंट, जो कि क्या करते हैं, जो हमारे हेयर फॉलिकल्स होते हैं उसमें जो मेलानिन का पिगमेंट होता है उसको रिस्टोर करने में हेल्प करते हैं, हमारे बालों की हेयर ग्रोथ को प्रमोट करते हैं, प्रीमेच्योर हेयर को होने से रोकते हैं, hairfall को कंट्रोल करते हैं। तो काफ़ी अच्छा है करी लीव्स हमारे बालों के लिए। तो मैंने यहाँ पर कुछ पत्तियाँ यहाँ पे यूज़ की हैं, उसको अच्छे से वॉश किया है पहले, उसके बाद यूज़ करना है, क्योंकि इसको ये ओपन एरिया में होता है तो धूल मिट्टी लगती है, तो पहले वॉश करके इन पत्तियों को यूज़ करना है। मैंने हाफ कप करी लीव्स की पत्तियाँ यूज़ की हैं। अगर आप इसको एक्सटर्नली अप्लाई करने के साथ साथ इंटरनली भी इंटेक करेंगे किसी फॉर्म में, आप इसको जूस के फॉर्म में या फिर पाउडर के फॉर्म में या फिर आप ऐसे ही करी लीव्स को ऐसे ही इंटेक कर सकते हैं, तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे आपके बालों के लिए, आपकी स्किन के लिए और हेल्थ के लिए। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यूज़ करने वाले हैं वो है अनियन पील। जी हाँ, अनियन पील हम प्याज को यूज़ नहीं करने वाले हैं, हम प्याज के छिलके को यूज़ करने वाले हैं। तो आपको जान के हैरानी होगी कि जितना सल्फ़र प्याज में होता है उतना ही सल्फ़र इसके छिलके में भी होता है, अनियन पील में भी होता है। तो आप यहाँ पर एक से दो प्याज के छिलके यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक प्याज के छिलके को यूज़ किया है और जो आपके प्याज बच जाए आप उसको सब्जी वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। अनियन काफ़ी अच्छा होता है, आप इसके जूस को भी अपने बालों पे अप्लाई करके बालों को काला कर सकते हैं। यूज़ कैसे करना है मैं आपके साथ बाद में कोई एक और वीडियो शेयर करूँगी उसके रिगार्डिंग। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यूज़ करने वाले हैं वो है जिंजर, अदरक। जी हाँ, अदरक काफ़ी अच्छा होता है हमारे बालों के लिए, हेयर ग्रोथ को बहुत अच्छे से प्रमोट करता है और हेयर फॉलिकल्स में को स्ट्रॉन्ग बनाता है ये। तो लेकिन क्या होता है, ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग होता है तो आपको ऐसे यूज़ नहीं करना है, आपको किसी भी ऑयल में इन्फ्यूज़ करके ही यूज़ करना चाहिए। तो मैंने बहुत ही कम अमाउंट लिया, छोटा सा पीस लिया, उसको पील आउट कर लिया है और इसको भी हम यूज़ करने वाले हैं। ये आपकी हेयर ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छा होता है, ब्लड सर्कुलेशन को इन्हेंस करता है अदरक। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यूज़ करने वाले हैं वो है ऑलमंड्स, बादाम। आप सभी जानते हैं बादाम जो ऑलमंड्स होते हैं काफ़ी अच्छा होता है, इसका ऑयल भी हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपको प्योर आलमंड ऑयल मिल जाए तो आपके बालों की ग्रोथ को प्रमोट करता है। तो मैंने यहाँ पर सेवन टू एट आलमंड्स यहाँ पे यूज़ किए हैं। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यूज़ करने वाले हैं वो है fenugreek सीड्स, मेथी दाना। आप सभी जानते हैं मैं मोस्टली रेमेडीज़ में fenugreek सीड्स को यूज़ करती हूँ अपने बालों के लिए। fenugreek सीड्स में होते हैं आयरन, पोटेशियम, तो हमारी हेयर ग्रोथ को प्रमोट करते हैं, प्रीमेच्योर हेयर को होने से रोकते हैं और hairfall को कंट्रोल करते हैं। तो मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स को एक प्लेट में कलेक्ट कर लिया है। मैंने यहाँ पर fenugreek सीड्स के लिए अराउंड थ्री स्पून। अब आपको इसको एक पेस्ट में बनाना है, तो मैंने एक मिक्सी जार लिया और सभी इंग्रेडिएंट्स को एक एक करके इसमें ऐड कर लिया है। आपको ऐसे एकदम स्मूथ पेस्ट बनाना है, आपको कोई भी पानी ऐड नहीं करना, ना ही कोई ऑयल ऐड करना है। सभी इंग्रेडिएंट को ऐसे ही आप एक ग्राइंडर जार में लेके ग्राइंड करेंगे तो काफ़ी स्मूथ पेस्ट बनके हमारा तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि इसको हमने ग्राइंड कर लिया कि स्मूथ पेस्ट बनके तैयार हो गया। बिल्कुल भी पानी की रिक्वायरमेंट नहीं थी, ना ही ऑयल की। अपने आप जो इंग्रेडिएंट्स हैं उसमें अपने किसी ने आलमंड ने अपना ऑयल रिलीज़ किया है, जिंजर ने अपना जूस रिलीज़ किया। इस तरीके से करके एक बहुत ही स्मूथ पेस्ट बनके हमारा तैयार हो गया है। अब इसको यूज़ कैसे करना है, आपको एक लोहे का तवा लेना है जिससे हम, जिस पर हम चपाती बनाते हैं वो लेना है। अगर वो ना हो तो आप लोहे की कोई कढ़ाई ले सकते हैं। अगर वो भी ना हो तो कोई भी ऐसा बर्तन ले सकते हैं जिसका जो बेस थोड़ा मोटा हो। तो मैंने यहाँ पर लोहे के तवा पर ये जो सारा पेस्ट था वो ट्रांसफ़र कर लिया है। उसके बाद आपको गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रख के ड्राई रोस्ट करना है। जी हाँ, ऑयल पानी कुछ नहीं डालना है, आपको इसी तरीके से करके ड्राई रोस्ट करना है तब तक जो सारे इंग्रेडिएंट है अच्छे से ब्लैकिश कलर में ना आ जाए, अच्छे से ब्लैक हो जाए और पूरे जो कलर है पूरा चेंज हो जाए। और ये काफ़ी अच्छा कलर आया है। अब इसको ठंडा होने के लिए छोड़ना है। ठंडा होने के बाद कुछ इस फॉर्म का हमारा पेस्ट बन चुका था, लेकिन अभी जो आप देख सकते हैं थोड़े थोड़े पार्टिकल्स है, तो मेरे को स्मूथ पाउडर चाहिए। तो मैंने अगेन एक मिक्सी जार लिया और सारे जो हमारा पेस्ट फॉर्म का जो हमारा रेमेडी तैयार हुई थी उसको हमने ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इसको एक स्मूथ पाउडर में बनाना है और बहुत ही ईजिली बन जाएगा। एक से दो बार आप ग्राइंड करें उसी में हमारा पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं कितना स्मूथ पाउडर बनके हमारा तैयार हो गया है। इसको मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। और अब क्या करना है, आपको एक रेमेडी तैयार करनी है। इस पाउडर को आप टू डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हैं। एक तो अभी हम जो रेमेडी तैयार करने वाले उस तरीके से, या आप इस पाउडर को मेहंदी वगैरह आप हिना यूज़ करते हैं अपने बालों के लिए तो उसमें अभी ऐड करके अपने बालों पे अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी पावरफुल है, अच्छी रेमेडी है बहुत ही ये। और इस पाउडर को स्टोर करके लंबे टाइम तक आप स्टोर करके रख सकते हैं, किसी भी एयर टाइट कंटेनर में, ख़राब नहीं होगा। अब हम रेमेडी प्रिपेयर करते हैं तो आपको एक ग्लास का बाउल लेना है और इस पाउडर को उसमें ऐड कर लेना है। तो आप अगर वन टाइम के लिए यूज़ कर रहे हैं तो आप थोड़ा यूज़ कर सकते हैं पाउडर। अगर आप ज़्यादा का टाइम के लिए स्टोर अगर रखना चाहते हैं तो वन मंथ तक स्टोर करके भी रख सकते हैं वाली रेमेडी, तो ज़्यादा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हमने ऐड किया है कोकोनट ऑयल। आप यहाँ पर तिल का तेल भी यूज़ कर सकते हैं कोकोनट ऑयल की जगह पर, जो आपको कंफर्टेबल हो वो यूज़ कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पर पूरा पाउडर यूज़ किया था, उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर हाफ कप ऑयल यूज़ किया था। तो आप जितना पाउडर यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं उसके अकॉर्डिंग जो तेल की क्वांटिटी है, ऑयल की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपके पास टू स्पून पाउडर है तो आपको four to five spoon oil use करना है, तो इस रेशियो में आप यूज़ कर सकते हैं ऑयल को। तो अच्छे से मिक्स करना है। तो मैं अब क्या करना, अभी हमारा जो ऑयल है प्रिपेयर नहीं हुआ है, अभी हमें इसको डबल बॉयलर मेथड से थोड़ी हीट देनी है। तो मैंने एक बर्तन लिया और उसमें आपको डालना है गरम गरम पानी। ज़्यादा गरम भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो जो हमारा ग्लास का जार है वो टूट सकता है। अब इसमें हमें रखना है अपना ग्लास का जार जिसमें हमने ऑयल को प्रिपेयर किया था, और इसको तब तक रहने देना है जब तक जो ये पानी है ठंडा ना हो जाए। और जब आप इस ऑयल को पानी में रखें तो ये ध्यान रखें जो पानी की लेवल है थोड़ा कम होना चाहिए, पानी बिल्कुल भी इस ऑयल के अंदर नहीं जाना चाहिए। अगर पानी चला जाएगा तो हमारा ऑयल ख़राब भी हो सकता है। अगर आप इस ऑयल को अच्छे से एयर टाइट कंटेनर में रखेंगे तो ये ऑयल वन मंथ तक ख़राब नहीं होगा। डबल बॉयलर मेथड से क्या हो रहा है कि हमारे जो ऑयल है उसको इनडायरेक्ट हीट भी मिल रही है, जिससे जो इंग्रेडिएंट्स हैं इस ऑयल में वो सारे एक्टिवेट हो जाएंगे। डबल बॉयलर मेथड कंप्लीट होने के बाद जो अभी हमारा ऑयल अच्छे से तैयार नहीं हुआ है, इसको और पावरफुल बनाने के लिए, तैयार करने के लिए आपको इस ऑयल को रखना है सेवन टू एट डेज़ के लिए सनलाइट में।
सनलाइट से जो ये ऑयल है और अच्छे से प्रिपेयर होगा और गुडनेस है इस ऑयल की निकल के आएगी और ज़्यादा पावरफुल बन सकेगा। जितने भी इसमें इंग्रेडिएंट यूज़ हुए हैं वो ज़्यादा एक्टिवेट हो सकेंगे। तो सेवन टू एट डेज़ तक आपको डेली इसको सनलाइट देनी है और और अगर आप चाहें तो फाइव डेज़ के बाद आप इस ऑयल को यूज़ कर सकते हैं। फाइव डेज़ में ये ऑयल यूज़ करने के लिए तैयार है।
तो मैंने इस ऑयल को फाइव डेज़ बाद अपने बालों पे अप्लाई किया था। फाइव डेज़ बाद कुछ इस तरीके का ये ऑयल देखने में लग रहा था, एकदम डार्क ब्लैक कलर का हो रहा था और इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आ रही थी। तो यूज़ कैसे करना है आपको? आपको अपने हेयर रूट्स पे अच्छे से अप्लाई करना है, अपने हेयर लेंथ में अच्छे से अप्लाई करना है और अप्लाई करके आपको दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसाज करनी है। अगर आपका बहुत ज़्यादा वाला hairfall हो रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, एक कॉटन बॉल लेके उस कॉटन बॉल को इस ऑयल में डिप करके उससे अपने रूट्स पे अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं, जिससे ये ऑयल अच्छे से हमारे स्कैल्प पे रूट्स में अच्छे से पेनिट्रेट हो सके और अपना काम दिखा सके। और अगर आपका hairfall ज़्यादा वाला हो रहा है तो आपको तेज़ चम्पी मसाज करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल हल्की हल्की हाथों से एक से दो मिनट तक मसाज करनी है। उसके बाद आपको इस ऑयल को ओवरनाइट के लिए छोड़ना है। अगर आप इस ऑयल को अपने बालों में ओवरनाइट तक छोड़ने वाले हैं तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। अगर आप ओवरनाइट नहीं रख सकते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, दो से तीन घंटे तक इस ऑयल को अपने बालों में रखिए, उसके बाद हेयर वॉश कर लीजिए। मैं हमेशा ऑयलिंग करके अपने बालों में ओवरनाइट के लिए छोड़ती हूँ, मैं नेक्स्ट मॉर्निंग अपने बालों को वॉश करती हूँ शैम्पू से। तो इस तरीके से अप्लाई करना है और अप्लाई करने के बाद आप नेक्स्ट डे अपने जब शैम्पू से धोएंगे तो आपको जो रिजल्ट है वो दिखेंगे, आपके बाल पहले से ज़्यादा स्मूथ हो जाएंगे। लेकिन जो hairgrowth है, hairfall है और प्री मैच्योर greyhair है, वो एक दिन में आपको जो रिजल्ट है वो नहीं दिखेगा, क्योंकि नेचुरल रेमेडीज़ है तो एक रात में आपके बालों में बिल्कुल भी जो रिजल्ट है वो दिखाने वाली नहीं है। टाइम टेकन है और पेशेंस चाहती हैं आपसे, तो आपको इसको लंबे टाइम तक अच्छे से प्रॉपरली यूज़ करना पड़ेगा, तभी आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। एक दिन या दो दिन या एक हफ्ता भी आपने यूज़ किया ना, तब भी आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे। आपको लंबे टाइम तक मिनिमम दो मंथ तक इसको यूज़ करना पड़ेगा, तो रिजल्ट आपको खुद ब खुद दिखने स्टार्ट हो जाएंगे। तो इसको आपको वीक में दो से तीन बार यूज़ करना है, मतलब जब भी आप हेयर वॉश करने जाएं उससे पहले अपने बालों में ऑयलिंग कर लें, उसके बाद आप हेयर वॉश करें। इस ऑयल को आप रेगुलर कोई जो ऑयल यूज़ करते हो बालों में उसकी तरह यूज़ कर सकते हैं, कोई भी नुकसान नहीं है। बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है आपके बालों के लिए हर तरीके से। तो गाइज यही थी मेरी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ जो आज की वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो, थोड़ी सी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड के साथ, रिलेटिव के साथ। कोई रिक्वेस्टिंग वीडियो हो, कोई डाउट है, कोई सजेशन हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ, तब तक stay healthy, be safe, bye bye, take care.